नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका खेती किसानी यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम john deere 5310 के Gear Pro नए मॉडल जो भी हाल ही में लॉन्च हुआ है उसके बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। उसी के साथ इस ट्रैक्टर के इंजन और गियर बॉक्स में कंपनी ने क्या नया बदलाव किया है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और उसी के साथ हमारे चैनल को इसी तरह के नए वीडियोस और ट्रैक्टर्स की जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुरुआत करते हैं। इस ट्रैक्टर का लुक आपको पुराने John Deere 5310 की तरह ही देखने को मिलेगा। इसमें सामने फ्रंट में दो बड़े हेडलैम्प्स और जाली मिलेगी। उसी के साथ 5310 और जॉन डीयर की ब्रांडिंग मिलेगी। और सबसे मुख्य बदलाव Gear Pro की ब्रांडिंग इस ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि ये Gear Pro मॉडल है। उसी के साथ स्टाइलिश इंडिकेटर्स भी देखने को मिलेंगे। उसके साथ इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है सिंगल पीस बोनट, जिसे आसानी से खोल सकते हैं आप। उसी के साथ इसमें ड्राई टाइप का डुअल एलिमेंट एयर फिल्टर मिलता है, जिसे आसानी से साफ़ किया जा सकता है और शुद्ध हवा आपके इंजन तक पहुंचाने का काम ये फिल्टर करता है। इस ट्रैक्टर में आपको टर्बो इंटरकूलर मिलेगा, टर्बो तक ठंडी हवा पहुंचाने के लिए। उसी के साथ इस ट्रैक्टर में आपको डीजल कूलर भी मिलता है, जिससे डीजल जो है ठंडा होता है और इंजन तक पहुंचता है। अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन में क्या कुछ बदलाव किया गया है। इस ट्रैक्टर में आपको 55 हॉर्स पावर का 3 सिलेंडर इंजन मिलता है। उसी के साथ इसमें आपको बॉस कंपनी का इनलाइन फ्यूल इंजेक्शन पंप मिलता है। इस ट्रैक्टर का इंजन डायरेक्ट इंजेक्शन सिस्टम पर काम करता है। सबसे मुख्य बदलाव इस ट्रैक्टर के इंजन में इसके आरपीएम में किया गया है। इस ट्रैक्टर में आपको 2100 इंजन रेटेड आरपीएम पर काम करने वाला इंजन मिलता है, जबकि पिछले 5310 में आपको 2400 आरपीएम पर काम करने वाला इंजन मिलता था। ये एक मुख्य बदलाव है। उसी के साथ इस ट्रैक्टर में आपको टर्बो चार्ज इंजन मिलेगा। अब बात करें इसके क्लच की, तो इसमें सस्पेंडेड पेडल वाला डबल क्लच आपको मिलता है, यानी कि पीटीओ के लिए अलग से क्लच इसके अंदर दिया जाता है। इस ट्रैक्टर में आपको डीजल फिल्टर करने के लिए डीजल के फिल्टर्स, दो फिल्टर्स दिए जाते हैं। उसी के साथ पावर स्टीयरिंग जो है इसके अंदर आपको मिलेगी। जो आपका हाइड्रोलिक ऑयल है उसी से ये पावर स्टीयरिंग काम करती है। इस ट्रैक्टर में आपको दो पंप मिलेंगे, पहला है हाइड्रोलिक्स के लिए और दूसरा है पावर स्टीयरिंग के लिए। उसी के साथ इस ट्रैक्टर में आपको वाटर सेपरेटर देखने को मिलेगा, जो आपके डीजल से पानी को अलग करता है और आपके पंप की लंबी उम्र करता है। इस ट्रैक्टर में आपको दमदार हाइड्रोलिक से ऑपरेट होने वाले oil immersed multiplate disc brakes मिलेंगे, जो कि अपने आप सेल्फ एडजस्टिंग होते हैं, यानी कि दूसरे ट्रैक्टर्स के मुकाबले इन ब्रेक्स को आपको कोई भी एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती, ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाते हैं। उसी के साथ इस ट्रैक्टर में आपको डैशबोर्ड की बात करें तो ओल्ड स्टाइल का डैशबोर्ड इस ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलेगा, जो कि पुराने तिरपन दस में मिलता था। इस ट्रैक्टर में आपको गियर में बदलाव देखने को मिलेगा, इसीलिए इस ट्रैक्टर का नाम गियर प्रो रखा गया है। इस ट्रैक्टर में आपको 12 फॉरवर्ड और 4 रिवर्स वाला कोला शिफ्ट गियर बॉक्स मिलेगा। इस ट्रैक्टर में आपको साइड शिफ्ट वाला गियर बॉक्स मिलेगा। इस ट्रैक्टर में आपको ABCD gear का 4 रेंज गियर बॉक्स मिलेगा, जो कि इस ट्रैक्टर की मुख्य चीज़ है, क्योंकि काफ़ी सारे किसान भाई को अलग-अलग स्पीड्स में अलग-अलग प्रकार के काम करने के लिए चाहिए थी, इसीलिए जॉन डीयर ने इसमें एक मुख्य बदलाव किया है। ADDC type की हाइड्रोलिक मिलेगी, जिसमें पोजीशन और ड्राफ्ट कंट्रोल लीवर्स होते हैं। उसी के साथ अगर आपका ट्रैक्टर किसी कीचड़ में या मड में फंस जाए, इसलिए आपको डिफरेंशियल लॉक इसके अंदर आपको मिलेगा। उसी के साथ ये डबल क्लच में आता है, इसलिए इंडिपेंडेंट पीटीओ क्लच इसके अंदर आपको मिलेगा। इस ट्रैक्टर की पीटीओ की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको 540 आरपीएम वाली पीटीओ मिलती है। इस ट्रैक्टर में आप इकोनॉमी पीटीओ या फिर रिवर्स पीटीओ के ऑप्शन उपलब्ध होते हैं। इस ट्रैक्टर की पीटीओ एचपी की बात करें तो यह ट्रैक्टर आपको इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है उनपचास दशमलव पाँच हॉर्स पावर की पीटीओ एचपी, जो कि इस श्रेणी में काफ़ी अच्छी है। इस ट्रैक्टर का फ्यूल टैंक की बात करें तो इस ट्रैक्टर का फ्यूल टैंक आपको हमेशा की तरह पीछे ही देखने को मिलेगा, जो कि फाइबर का बना होता है। और उसी के साथ यह ट्रैक्टर का फ्यूल टैंक अड़सठ लीटर की कैपेसिटी के साथ मिलेगा। इसमें आपको 3 पॉइंट लिंकेज सिस्टम मिलेगा इसकी हाइड्रोलिक में, जो कि अलग-अलग मिट्टी में काम करने के लिए अच्छी बात है। इसमें आपको जेडी रॉक्स कंपनी की हाइड्रोलिक मिलेगी, जो कि जॉन डीयर की खुद की है। उसी के साथ जो ये हाइड्रोलिक है वो काफ़ी हैवी ड्यूटी बनाई गई है बड़े-बड़े काम करने के लिए। लिफ्ट कैपेसिटी की बात करें तो 2000 किलो की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली हाइड्रोलिक इसके अंदर मिलती है। उसी के साथ अगर पिछले एक्सल की बात करें तो सिंगल पॉइंट ग्रीसिंग के साथ आपको एक्सल मिलता है, जो कि एपिसाइक्लिक रिडक्शन रियर एक्सल है, जो कि न्यू टेक्नोलॉजी मानी जाती है। उसी के साथ जो एक्सल है वो आपको काफ़ी हैवी ड्यूटी और बिग साइज का एपिसाइक्लिक रिडक्शन के साथ मिलेगा। अब बात करें इसके tyre size की, फ्रंट टायर जो है आपको छः पचास बीस के मिलेंगे। उसी के साथ अगर पिछले टायर की बात करें तो सोलह नौ अट्ठाईस के टायर इसके अंदर आपको मिलेंगे। तो किसान भाइयों, कैसा लगा आपको वीडियो और क्या कुछ इंजन में बदलाव और गियर बॉक्स में बदलाव किया कंपनी ने, ये आपको पता चल गया होगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और इसी तरह के नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो किसान भाइयों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि वो भी तिरपन दस के न्यू मॉडल्स की जानकारी ले सकें। धन्यवाद।